लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए कुरोना वारस महामारी से जारी संकर्ट के बीच कारोबारियों और नागरिकों को कर्श भुगतान में राहत देने के लिए भारतिये रिजर्व बेंक ने बेंकों से तीन मही नहीं वसूलने का आग रह किया था भारतिये स्टेट बेंक, बेंक अफबर ओर्डा, HDFC समेत कई बेंकों ने सभी तरह के लोन की किस्तों में तीन महा की रोक लगाने के बारे में जरूरी नर्देश देना शुरू कर दिये हैं और अपने ग्राहकों को एक मार्ट से 31 माई तक कर्ज की एमाई वसूलने में राह अगर किसी ग्राहक का हूम लोन 30 लाक रुपे है और इसे लोटाने की अवधी 15 साल बच्ची हुई है तो 3 महीने की मुहलत अवधी का विकल्प लेने पर 2.4 लाक रुपे के करीब अतिरिक्त ब्याज लगेगा यह ब्याज 8 ये माई के बराबर है अगली स्लाइड में जानत हैं 6 लाक के वाहन लोन पर कितना असर पड़ेगा इसी प्रकार अगर ग्राहक ने 6 लाक रुपे का वाहन लोन ले रखा है और उसे लोटाने के लिए 54 महीने का समय बच्चा है तो छूट अवधी का विकल्प चुनने पर उसे 19,000 रुपे अतिरिक्त ब्याज देना होगा ज ही पुराने बकाएक का भुगतान नहीं ताला जाएगा और भुगतान न करने पर पेनल्टी लगेगी साथ ही आपको बता दें कि अगर आप तीन महीने किस्त न चुकाने का विकल्प चुनते हैं तो आपके क्रेडिट स्कोर पर नकारात्मक असर नहीं पड़ेगा अगर आ एक मार्च 2020 से 31 माई 2020 के बीच टर्म लोन की किस्त स्थगित करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको बेंक को सूचित करना होगा